देश की जनता को सबसे पहले में बहुत बहुत बढ़ाई देना चाहता हूं कि लगबग आजादी के 77 साल बाद अप्राधिक न्याय प्रणाली हमारी क्रिमिनल जस्टिस सिष्टिम पूर्ण तया स्वदेशी हो रही है और भारतिय इतोस के अधार पर यह चलेगी 75 साल के बाद इस कानूनों पर विचार हुआ और यह कानून जब आज से हर थाने में अपना काम करना चालू करेंगे तब अंग्रेजों के बनाए हुए कानून निरस्थ होकर भारत की संसर ने बनाए हुए कानून आए दंड की जगह नियाय लेगा देरे की जगह स्पीडी ट्रायल और स्पीडी जस्टीस मिलेगा और पहले सी पुलिस के अधिकारों की रक्षा की गई थी अब पिडीतों के अधिकारों की रक्षा और जो कंप्लेनन्ट है इसके भी अधिकारों की रक्षा करने का काम होगा तो एक नए नजरिये के साथ इतिनों कानून आज सुबह से ही मतलब कल मद्दे रात्तरी से काम करना सुरू किये हैं अब इंडियन पिनल कोड जिसको IPC कहते थे 1807 से जो कानून था इसकी जगए BNS भारतिय न्याई सहिता आएगी क्रिमिनल प्रोसीजर कोड जिसको CRPC कहते थे जो 1898 से अमल में था इसकी जगए भारतिय नागरिक सुरक्षाक सहिता BNS आएगे और Indian Evidence Act 1872 से जो इस देश की क्रिमिनल जस्टिस सिस्टिम को गवन करता था इसकी जगए भारतिय साक्स अधिनियम BSA लागू होगा तो BNS, BNSS पर BSA के लागू होने से पूरी न्याय प्रणाली का अप्राधिक कानूनों की स्पून अतया इसके अंदर हम कह सकते अब भारति आत्मा है इसके धेर सारे प्रावदान ऐसे किये गए हैं जिससे कई समूहों को फाइदा होगा कई सारी दफाएं जो अंग्रेजों के समय से विवाद में रही इसको हटाकर आज के समय के अनुकूल धाराएं जोड़ी गई है और कई सारी ऐसी चीजे जिससे भारतिय नागरिकों को परिशानी थी इसको अठाकर नए प्रावदान किये गए हैं सबसे पहले हमने इसमें हमारे समभीदान के स्प्रीट के तहर्ब रफाओं की और चेक्स की प्रावटी तएकि हैं सबसे पहली प्रावटी महिलाओं और बच्चों के अपराध को दी गई है और मैं मानता हूँ कि एक करने की बहुत समय से पहले जरूय थी एक पुरा अध्याय इसमें जोड़ा गया हैं जिसमें 35 धाराय हैं और 13 प्रावदान हैं जिसमें गैंग रेप के लिए अब 20 साल की सजा या तो कारावास आजिवन कारावास नाबालिक के साथ बलातकर में मौत की सजा जूठा वादा पहचान छिपा कर शोशन करने वालों के लिए भी अलग से अपराद बनाया गया हैं पहले सुपरिंग कौर्ट के जज्जमेंट स चलता था नौड का बयान उसके घर पर महिला अधीकार यों की अधीकार्यों की उपस्थिति में और अपने परिजनों की उपस्थिती में लेने का भी प्रावदान किया है और इसके साथ-साथ online игр की विवस्ता से भी धेर शारी उत्पिदन का आफ सामना कर रहे ही महिलाएं से बच पाएगी ऐसा हमारा मानना है सालों से देश भर में मौब लिंचिंग के अपराद के लिए कानून में कोई प्रावधान नहीं था प्रावधान करने की मांग होती थी पहली बार मौब लिंचिंग को परिभासित किया गया है नसल जाती समुदाय लिंग जन्मस्तान भासा और अन्यकारणों से जो मौब लिंचिंग होता है इसमें साथ बर्स के कारावास से लेकर मृत्यू की सजा और आज इवन कारावास तक इसके अंदर जोड़ा गया है तो बहुत बड़े समय से जो मांग थी वो पूरी होने जा रहे हैं रात दो एक ऐसा कानून था जो अंग्रेजों ने अपने शासन की रक्सा के लिए बनाया था चाहे मत्मा गांदी हो चाहे तिल केसरी पर प्रतिबन लगाये था वो अपने राज्य की सुरक्सा के लिए अंग्रेजों में बनाया हुआ कानून था राध्रों को हमने जड़ से समाप्त कर दिया है और देश विरोधी हरकतों के लिए नई धारा लेकर आये हैं पहले सरकार के खिलाब स्टेट्मेंट देना गुना था अब भारत की एक्ता और अखंडिक्ता को शतिग्रस्त करने के लिए एक कानून अमल में आएगा तो आजादी के इतने सालों के बाद एक कानून में बढ़ला हुआ है जो एक बहुत बड़ा परिच्चायक है हमारे सम्विदान के स्पिरिट का मैं आप सभी के सामने बड़े विश्वास के साथ कहता हूँ कि इतीनों कानूनों के पूर्ण स्पिरिट के साथ देज भर में लागू होने के बाद एक कानून सबसे आधूनिक न्याय प्रणाली का सर्जन करेंगे